Early success सुर्वातीचे यश सिंदूस फिर्स्ट मिजर रेकगमीशन केम इन दे फॉर्म अब दे फिर्थ सर्वो अल इंडिया रंकिंग चैंपेंशिप फॉर अंडर 10 कैटागेरी सर्वो अल इंडिया चैंपेंशिप चा क्रमवारित दाहा वर्षा खालिल गटा मदे पाचवे स्थान प्राप्तकर सिंदूने विशेश तुनुग दाखवली शी अलस वन दे सिंगल स्टाइटल अट अंबुजा सिमेंट अल इंडिया रंकिंग अंबुजा सिमेंट चा अल इंडिया क्रमवारित यह तीने एकेरी किताब मिलावला इन अंडर थर्टीन केटेगिरी सिंदू वन डबल स्टाइटल अट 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 अची अल इंडिया रंकिंग क्रिशना खेतान अल इंडिया तूर्णमेंट अट अब जुनियर नाशनल अन अल इंडिया रंकिंग इन पुने तेरा वर्षा खालिल वयोगता मदे सिंदू ने भारती ओलम्पिक समिती तिल अल इंडिया क्रमवारी, क्रुशना खेतान अल इंडिया सामना सब जुनियर नाशनल अनि अल इंडिया पुने क्रमवारी दोहेरी किताब जिंक ले At the 51st National School Games in India सिंदू won the gold medal in under 14 category भारता तिल एककावन ने राष्ट्रिय शाले क्रिडास पर्दे मदे चाउदावर्षा खालिल वयोगता मदे सिंदू ने सुवन पदक पतकावले सिंदू देबियूट अन पर्फॉर्मंस अट इंटरनाशनल लेवल जाकतिक स्थरावरिल सिंदू चे पदारपन व कामगिरी PV सिंदू डिडन्ट टेक मच ताइम तो लाँच अन इस्टैबलिश हरसल अट प्रामिसिंग प्लेयर इंट ग्लोबल अरेना एक अश्वासक ख्याडो मनून जाकतिक रिडा पतलावर स्वताचे नाव वस्थान प्रस्थापित करने साथी PV सिंदूला फार कालावदी लागला ना ही शी वोन अ ब्राउन्स मेडल अट 2009 सब जुनियर ACN बाटमेंट मेंट चैंपेंशिप्स हेल इन कोलमबो 2009 मदे कोलमबो इथे जाले रा सब जुनियर अशियाई पाटमेंट मेंट चैंपेंशिप मदे तिने कास्य पदक जिंकले दे स्टार प्लेयर बैक्ट सिल्वर इन दे वुमेंट सिंगल्स अट इरान फाजर इंटर्नाशनल पाटमेंट चैंपेंट चैंज इन 2010 और फाउंड प्लेस इन दे नैशनल टीम अट दे 2010 उबेर कप या तारांकित खेयाडू ने 2010 मदे इरान फाजर आंतर राष्ट्रे बैटमेंट चैंपेंट मदे महिला एकिरीच से रजत पदक मेंवले आनी 2010 चा उबर चशक राष्ट्रे संगा मदे स्थान पटकावले